ओम बागे शुराय नमाहां इस मंत्र का जाप करना प्रारंब कर देना घर में रोग है बीमारी है हमसे मिल नहीं पा रहे परचा नहीं बन पा रहा निरास मत हो लाल रंग के कपड़ा में नारियल बांद करके रख लो लहसुन प्याज मासमंदरा बंद कर दो इस मंत्र का गंगाजल लेकर 108 बार एक पाबर फुल चौपाई आप लोग रोज बोलते हैं पर उसका प्रियोग नहीं जानते हनमान 40 आ की एक पाबर फुल चौपाई है ना सहरोग है जपति निरंतर इस चौपाई को आप 108 बार बोल कर उस गंगाजल में फूंक लगा कर बीमार लोगी को 40 दिन तक पिला दो जाओ लोगी को रोग में आराम लगने लगेगा डॉक्टरी दबा काम करने लगेगी किसी को भी उपरी बाधा है उपरी बाधा से गृशित है भूत प्रेट बाधा परिशान कर रही काले रंग के कपड़ा में पांच लौंग ले करके आप बीजमंत नोट कर लीजे जो हमें सन्यासी बाबा ने दिया था ओम बं बागे सउड़ायए बीर बीर आये हुम फत स्वाहा ओम बं बागे सरायए बीर बीर आये युम फत स्वाहा इस मंत्र को 108 बार बोलकर अमक रोगी के गले में अत्वा हाथ में बान दीजिएगा तच्छन उसको उपरी बाधा से आराम लगने लगेगा और बागे सो धाम पर मंगल बार को प्रित्रात सरकार का दर्वा लगता है उसमर जाकर बैठवा दीजिएगा सदा सदा के लिए उसकी बाधा हनमान जी के चर्णों में बंद जाईगी बोलो सीता राम जोर सम बोलो एक बात रह गए थी हमारे नाम से बहुत लोग फ्रॉट गिरी करते हैं बहुत लोगों को हमने जैल भिजवा दिया परचा की दम पे फिर भी फ्रॉट गिरी वाले मानते नहीं हमसे मिलने के नाम पर दरबार के नाम पर किसी भी प्रकार का सुल्क फीश दक्षना नहीं देना है दरबार निसुल्क था है और जब तक हमारे तन में प्राण रहेंगे तब तक निसुल्क रहेगा